आज भारत आधुनिक इंफ्रास्रक्टर के निर्मान के लिए जादा से जादा इन्वेस्टमेंट करने के लिए प्रतिबद्ध है तो वही आज का भारत हर वो कदम भे उठा रहा है जिससे प्रोजेक्ट में देरी ना हो बदलाव के लिए परिश्रम ही एक मातर विकल्प होता है इस सच्चाई को साबित करने के लिए आदरनिय मुख्यमंतरी एकनाज शिंदे जी ने कई सारे ठप हुए प्रोजेक्ट्स को संजीवनी दी है उन्ही कुछ प्रोजेक्ट्स में से एक है अटल बिहारी वाजपेई श 5.5 किलोमेटर की उन्नत मार्गी का है अटल सेतु का कुल बजेट 17,800 करोड से अधिक है और ये पूरे भारत वर्ष का सबसे लंबा सागरी सेतु है इस अटल सेतु की शुरुवाज शिवडी से होती है और शिवाजी नगर से होकर चिरले गाव में इसकी सीमा समाप्त होती सनमाननिय प्रधान मंतरी मोदी जी के शुन्य परियावरण हानी के विजन के तहर सागरी जीवन आहत नहो ये भी सुनिश्चित किया गया है इस सेतु के कारण यातरा का अनुबाव सुखद, जलद और इंधन समय की बेहत बचत होती है मानो ये प्रोजेक्ट महायूती के सरवांगिन विकास परव का एक तरह से प्रमान है सनमाननिय प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी के विजन और लिडर्शिप के तहर अटल सेतु का निर्मान किया गया है महराष्ट राज्य के मुख्यमंतरी एकनाजी शिंदे, उपमुख्यमंतरी देवेंद्र जी फट्डवीस और उपमुख्यमंतरी अजीत दादा पवार इनके मार्ग दर्शन से सेतु का काम सफल हुआ है और भूत पूर्व प्रधान मंतरी स्वर्गिय अटल बिहारी वाजपई जैसे जुझारू नेता का नाम इस सेतु को दिया जाना अपने आप में उचा स्तर सुनिश्चित करने वाली बात है